आज मैं आप लोगों के साथ नीबू के शर्बत की रेसिपी शेयर कर रही हूँ नीबू का आज जो मैं आपको शर्बत बता रही हूँ उसके लिए तो मैंने नीबू लिया है नीबू आप अपने अनुसार कम या जादा ले सकते हैं मैं यहाँ पर एक किलो मैंने करीब नीबू लिया है उसके बाद मैं इसका रस निकालूंगी शक्कर लिया है शक्कर का नाप मैं अभी आपको बताती हूँ कि हमें कितनी शक्कर लेना है इसके लावा मैंने काला नमक लिया है सादा नमक लिया है एक कप मैंने इसमें पानी लिया है सबसे पहले friends हमें नीबू का शर्बत बनाने के लिए ये देखे मैंने थोड़े बड़े साइस का नीबू इसले लिया है ताकि जादा से जादा रस निकल सके सबसे पहले हम नीबू को दो हिस्सों में काटेंगे और इस तरह से चनी बाया एक भी स्विट इस रस में जाने न पाए ये दि बीजे चले जाते हैं तो नीबू का रस थोड़ा सा कड़वा हो जाता है इस तरह से मैं सबी नीबू का रस निकल लूगी ये देखे बहुत ही आसानी से निकल जाता है नीबू का रस Friends, I'm sorry यहाँ पे construction हो रहा है उसकी noise को आप avoid करें इस तरह से सभी नीबूओं को हम काट लेंगे और सभी नीबूओं का हम रस निकाल लेंगे रस निकालती जा रही हूँ बस यह ध्यान रखें कि बिल्कुल भी seeds ना आने पाए यह देखें फैंट्स इतने सारे नीबूओं का मैंने रस निकाल लिया है आप अपने अनुसार ही नीबू का रस निकालें जितने नीबूओं का शर्वत आपको बना के रखना है जितना आपके घर में पीने वाले हो या जितनी जर्वत है उसके अनुसार नीबू ले अब ये नीबू का जो रस मैंने बनाया है, इससे सबसे पहले हम नापेंगे कि कितना रस निकला है हमारा आप देख रहे होंगे, इस measurement cup से 1 cup का नीबू का रस निकला है अब हमें इस तीन गुनी जादा शक्कर लेना है, जितना नीबू का रस है, उसे तीन गुनी जादा हमें शक्कर लेना है, अब इस रस को मैंने नापने के बाद वापस हम इसमें रख देंगे, अब शक्कर लेंगे, यह देखे, अब हमें तीन कप शक्कर लेना है, एक कप नी अगर थोड़ी से भी कम लगे तो आधा कप हम और ले सकते हैं, तीन कप मैं नहीं डाल रही हूं, धाई कप डाल रही हूं, टू एंड हाफ, आपने देख लिया, इतनी शक्र चाहिए, तो जब भी अब इसमें हम दो कप हम इसमें पाने डालेंगे और एक तार की चाशनी बना तो यदि बहुत से लोग शक्कर खाना पसंद नहीं करते हैं, शिर्फ हमें नीबू का रस प्रिजर्व करके रखना है, तो ये रस जो मैंने अभी निकाला है, उसमें हम एक बड़े चम्मच भर के नमक डालेंगे, काला नमक और सादा नमक, और इस रस को हम 6 मेहने तक के प अब इसे हम ठंडा करेंगे, और ठंडा करने के बाद गैस बंद कर रही हूं है, अभी चाशनी हमारी बहुत गर्म है, जब यह बिल्कुल ठंडी हो जाएगी, उसके बाद मैं ये लेमन जूस इसमें एट करूँगी, यदि मैं गरम चाशनी में लेमन जूस डालूँगी, तो नीबू का शर्वत हमारा कडवा हो सकता है, खिलके हैं, हम इसे बिल्कुल ना फेकें, मेरी अगली चो रेसिपी आ रही है, उसमें मैं आपको नीबू के खिलकों का ही अचार बनाना बता रही हूं, तो चुकी है, आप देख रहे होंगे इसका गाढ़ा पन, ये देखि है, इसे अच्छी तरह से मिक्स करें, इसे अब हम साल भर तक के स्टोर कर सकते हैं, यदि आप फ्रीज में नहीं रखते हैं, तो दो महने चल सकता है, यदि फ्रीज में रखते हैं, तो यह साल भर तक के हमारा नीबू का शर्वत चल सकता है, कि किसी भी जार में आप बस का कांच का बरतन होना चाहिए जिसमें हम नीबू का शर्वत करके रखना चाहते हैं वह कांच का बरतन होना चाहिए प्लास्टिक की बॉटल में रखेंगे तो नीबू का शर्वत खराब हो जाता है हमेशा कांच के बरतन में ही नीबू का रस नीबू कोई भी चीजें बना कर र नीबू के शर्वत में यदी हम काला नमक डालते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है यदी आपको नीबू के शर्वत की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे वीडियो को जरूर लाइक करें और मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल क सब्सक्राइब जे रूटे